मेरे प्रियो, आप सभी को नमस्कार। आशा है कि आप बहुत ध्यान से सुन रहे हैं हमारे इन एपिसोड्स को और इन मनन को अपने दिमाग में रखिए। परमेश्वर आपको इसमें अगुवाई करेगा और आपको आशीष भी देगा। आज जो आप देख रहे हैं, जो स्लाइड है या पिक्चर है या डायग्राम, थोड़ा देख करके अजीब सा लग रहा होगा, है कि नहीं? ऐसा लग रहा है कि कुछ नई भाषा है और उधर कान से ये भाषा सुनाई जा रही है। सोच रहे होंगे कि क्या है ये। चलिए, आप घबराइए नहीं, मैं आपको पूरा इसका एक्सप्लेनेशन दूँगा कि क्या मैं आज आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूँ परमेश्वर के वचन के द्वारा। हम में से हर व्यक्ति जानता है कि जब भी हम हिंदी भाषा पढ़ते हैं तो वो बाएँ से दाईं तरफ पढ़ते हैं, ठीक है? या इंग्लिश में भी ऐसा ही है कि आप बाएँ तरफ से स्टार्ट करके दाएँ तरफ जाते हैं। लेकिन एक ऐसी भाषा है जो उल्टा चलता है, दाएँ तरफ से बाएँ तरफ पढ़ते हैं, और वो भाषा है इब्रानी भाषा। उर्दू भाषा भी ऐसे ही पढ़ी जाती है, जो दाएँ तरफ से शुरू करते हैं और बाएँ ओर की ओर पढ़ते चले जाते हैं, फ्रॉम राइट टू लेफ्ट। लेकिन हमारी जो मातृभाषा है हिंदी, वो तो बाएँ से दाएँ तरफ या फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। चलिए, ये तो हुई भाषा की बात। अब आप सोच रहे होंगे कि ये क्या लिखा हुआ है। जी हाँ, ये है बाइबल का इब्रानी भाषा। बाइबल का पुराना नियम इब्रानी भाषा में लिखा गया था और नया नियम यूनानी भाषा में या ग्रीक भाषा में लिखा गया था। अब इस इब्रानी भाषा का एक शब्द मैं आपके सामने यहाँ पर रख रहा हूँ और इस शब्द को पढ़ा जाता है श्मा। अब मैं तो वैसे इब्रानी भाषा ठीक से ठीक से क्या जानता ही नहीं हूँ, लेकिन मैं स्टडी करके ये पता लगाया कि इसको बोलते हैं श्मा। अब श्मा का मतलब क्या है? जब इसको हम इसकी जो मूल स्टडी करते हैं, जड़ वाली वर्ड स्टडी करते हैं, तो पढ़ता पड़ता है कि इसमें एक बहुत मतलब भरा हुआ शब्द है जो मैं आज आपके सामने लाने की कोशिश करूँगा। श्मा का मतलब है सुनना।
श्मा का मतलब है सुनना, ध्यान से सुनना। जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये व्यक्ति जिसके कान खुले हुए हैं और वो जो श्मा की जो आवाज़ है उसके कानों तक पहुँच रही है। तो ये सुनने का क्या मतलब है, इससे हम क्या सीख सकते हैं? बाइबल में जब भी श्मा शब्द आता है इब्रानी भाषा में, जो कि पुराना नियम इब्रानी भाषा में लिखा गया है, तो वो परमेश्वर की ओर से वचन जो दिया जाता है और परमेश्वर जब कहता है कि सुन, तो वो जो शब्द सुन है वो श्मा लिखा हुआ है इब्रानी भाषा में। अब इसके भी बहुत एक्सप्लेनेशन है जो मैं आपके सामने पढ़ूँगा। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं आपके लिए पढ़ना माँगता हूं ड्यूट्रोनॉमी, व्यवस्था विवरण और उसका छह अध्याय। व्यवस्था विवरण उसका छह अध्याय और उसका एक से नौ। यहाँ पर परमेश्वर अपना वचन इज़राइलियों को देता है, अपने लोगों को देता है जो उससे प्यार करते हैं, और वहां पर वो शब्द इस्तेमाल करता है सुन, सुनो, ध्यान दो। चलिए मैं पहले आपके लिए पढ़ लेता हूं। व्यवस्था विवरण उसका छह अध्याय पहला पद। यह वह आज्ञा और वे विधियाँ और नियम हैं जो तुम्हें सिखाने की तुम्हारे परमेश्वर यहोवा ने आज्ञा दी है कि तुम उन्हें उस देश में मानो जिसके अधिकारी होने को पार जाने पर हो। और तू और तेरा बेटा और तेरा पोता यहोवा का भय मानते हुए उसकी उन सब विधियों और आज्ञाओं पर जो मैं तुझे सुनाता हूं, यहां पर वो शब्द आया, जो मैं तुझे सुनाता हूं, अपने जीवन भर चलते रहें, जिससे तू बहुत दिन तक बना रहे। हे इज़राइल सुन, यहां पर वही शब्द आया सुन, ध्यान दो, और इब्रानी भाषा में यहां पर आया है श्मा, ठीक है। सो हे इज़राइल सुन और ऐसा ही करने की चौकसी कर, इसलिए कि तेरा भला हो और तेरे पितरों के परमेश्वर यहोवा के वचन के अनुसार उस देश में जहाँ दूध और मधु की धाराएँ बहती हैं तुम बहुत हो जाओ। हे इज़राइल सुन, फिर से वो बात आई, श्मा सुन, हे इज़राइल सुन, यहोवा हमारा परमेश्वर है, यहोवा एक ही है। तू अपने परमेश्वर यहोवा से अपने सारे मन और सारे जीव और सारी शक्ति के साथ प्रेम रखना, और ये आज्ञाएँ जो आज मैं तुझे को सुनाता हूँ, वे तेरे मन में बनी रहें और तू इन्हें अपने बाल बच्चों को समझाकर सिखाया करना और घर में बैठे मार्ग पर चलते, लेटते, उठते इनकी चर्चा किया करना और इन्हें अपने हाथ पर चिन्ह के रूप में बांधना और ये तेरी आँखों के बीच टीके का काम दे और इन्हें अपने अपने घर के चौखट के बाजुओं और अपने फाटकों पर लिखना। यहाँ तक। तो जब मैं इसको पढ़ रहा था तो आप समझ गए हैं कि परमेश्वर का वचन सिर्फ सुनना नहीं है, उसका पालन भी करना है। तो जो क्षमा जो शब्द है इसके दो मतलब हैं, ध्यान से सुनिए। एक है वचन को सुनना और उसका दूसरा मतलब है उस वचन के अनुसार चलना या आज्ञा मानना। प्रैक्टिकल रूप में, प्रायोगिक रूप में जो वचन परमेश्वर हमें सुनाता है उसको सिर्फ सुनना ही काफी नहीं है, लेकिन उस पर चलना बहुत बहुत जरूरी है। तभी वो क्षमा जो शब्द है उसका पूरा मतलब आएगा। यदि मैं सिर्फ सुनता हूँ और उसके बारे में कुछ नहीं करता हूँ तो क्षमा का कोई मतलब नहीं होता। जो क्षमा शब्द है इब्रानी भाषा में, इसके दो मतलब है, ध्यान से सुनना और सुनने के बाद आज्ञाकारी होना। तभी परमेश्वर कहता है कि हे इज़राइल, हे मेरे लोगों, तुम वचन को सुनो और उसके अनुसार चलो भी। और यही बात हमारे याकूब की पत्री में भी पाया जाता है। शायद आपको याद होगा, मैं आपके लिए पढ़ देता हूं। यहां पाया जाता है याकूब की पत्री और उसका पहला अध्याय, ठीक है, और उसका 22 से 25 पद। क्योंकि यदि हम परमेश्वर के वचन को सिर्फ सुनते ही सुनते सुनते ही सुनते रहते हैं और उसके बारे में कुछ करते नहीं हैं, तो फिर सुनने का मतलब नहीं रह जाता है, मीनिंगलेस हो जाता है, कोई मतलब नहीं होता है। हमें परमेश्वर के वचन को सुनना है और उसके अनुसार चलना भी है, तभी क्षमा का जो मतलब है वो पूर्ण रीति से हमारे जीवन में आएगा, नहीं तो ये सिर्फ खोखली बात हो जाएगी। चलिए मैं आपके लिए पढ़ देता हूं याकूब की पत्री उसका पहला अध्याय और उसका 22 पद से। परंतु वचन पर चलने वाले बनो। देखिए वही क्षमा की बात यहां पर आ गई है, सिर्फ सुनना नहीं है, उस वचन पर चलना भी है। परंतु वचन पर चलने वाले बनो और केवल सुनने वाले ही नहीं जो अपने आप को धोखा देते हैं।
क्योंकि जो कोई वचन का सुनने वाला हो और उस पर चलने वाला ना हो तो वह उस मनुष्य के समान है जो अपना स्वाभाविक मुँह दर्पण में तो देखता है, इसलिए कि वह अपने आप को देखकर चला जाता और तुरंत भूल जाता है कि वो कैसा था। पर जो व्यक्ति स्वतंत्रता को सिद्ध की सिद्ध व्यवस्था पर ध्यान करता रहता है, वह अपने आप में, अपने काम में इसलिए आशीष पाएगा कि वह सुनकर भूलता नहीं, पर वैसा ही काम करता है। बहुत साफ रीति से लिखा है मेरे प्रियो। सो हम सब जानते हैं यहाँ पर एक उपमा दी गई है कि वचन का सुनना और सुनकर भूल जाना ऐसा है जैसे कि हम अपना मुँह सवेरे आईने में देखते हैं। मेरे ख्याल में हम में से हर व्यक्ति जो ये वचन सुन रहा है क्या करता है, सवेरे उठता है, इधर उधर अपना जो भी कार्य है मॉर्निंग में होता है वो सब करके फिर वो आईना देखता है। है लेडीज होती हैं तो वो अपने आप को संवारती हैं, बाल वाल चेहरा वगैरह देखती हैं, या आदमी है तो दाढ़ी वगैरह बनाता है, साफ सफाई करता है। अगर बच्चे हैं तो मुँह से साबुन साबुन को से मुँह को धोते हैं, है ना। क्या करते हैं हम आईने को देख करके? अपने मुँह को, अपने चेहरे को, अपने फेस को साफ करते हैं। अगर मेरे चेहरे में कालिक है या कहीं दाग है या गंदगी है तो क्या मैं ऐसे ही छोड़ दूँगा उसको? बिल्कुल भी नहीं। ये तो बिल्कुल अस्वाभाविक बात होगी कि हम सवेरे दर्पण को देखें, आईना में देखें अपने आप को और चले जाए वैसे नहीं। हम क्या करते हैं, अपने आप को दर्पण में देख करके अपनी जो गंदगी है चेहरे पर उसको हम निकालते हैं, पानी से धो करके, साबुन से धो करके, और फिर अपने आप को साफ करते हैं। ठीक उसी प्रकार से परमेश्वर का वचन भी क्या है, एक आईने के समान है। वो हमारी गंदगियों को, आत्मिक गंदगियों को, पापों को दिखाता है। अगर हम उसको ऐसे ही छोड़ दें, सुन लें और उसके बारे में कुछ ना करें तो कोई फायदा नहीं है ना। क्षमा जो शब्द है उसको, उसमें दो मीनिंग है, जैसे मैंने कहा कि उस वचन को सुनना, सुनना और उस सुनने हुए वचन के अनुसार चलना, ये दोनों बहुत अत्यंत महत्वपूर्ण है, इम्पोर्टेंट है हमारे जीवन में। इसीलिए आज मैंने आपके सामने ये शब्द आया क्षमा, ठीक है। अच्छा, और बाइबल क्या कहती है? भाई घमंड मत करो। और अगर मैं घमंड करूँ तो क्या मैं वचन का सुनने वाला हूँ? नहीं हूँ। वो सिर्फ़ कान से सुन लिया, दूसरे कान से निकाल दिया। हाँ ईर्ष्या मत करो। अपने भाई बहन से माता पिता से प्रेम रखो। अपने परमेश्वर यहोवा को पूर्ण प्रेम दो। सारे मन, सारे जान, सारी बुद्धि, सारी आत्मा, सारी देह के साथ हम अपने परमेश्वर के साथ प्रेम रखें। और यदि हम नहीं रखते तो हम सिर्फ़ वचन को सुनने वाले बन जाते हैं, है कि नहीं? तो वहाँ पर जो क्षमा जो शब्द है उसका कोई भी मतलब नहीं आता है। और इसीलिए एक जगह पे बहुत अच्छी बात लिखी हुई है, मैं इंग्लिश में आपके लिए पढ़ूँगा। लिखा हुआ है, obedience is better than sacrifice, या बलिदान या वचन को मानना हमारे और दूसरे बलिदानों से बहुत अत्यंत महत्वपूर्ण है। ये पाया जाता है पहला शामिल, ये पाया जाता है पहला शामिल और उसका पंद्रहवां अध्याय और उसका बाईस पद। पहला शामिल उसका पंद्रहवां अध्याय और उसका बाईस पद। चलिए देखें परमेश्वर के वचन में क्या लिखा हुआ। शमूएल ने कहा, क्या यहोवा होम बलियों और मेल बलियों से उतना प्रसन्न होता है जितना कि अपनी बात के माने जाने से प्रसन्न होता है? देखिए, सिर्फ़ वचन को सुनना नहीं है, उस पर चलना भी है, आज्ञा मानना है, ओबीडियंस है ना। तो अपनी बात के माने जाने से प्रसन्न होता है। सुन, मानना तो बलि चढ़ाने और कान लगाना मेढ़ों की चर्बी से उत्तम है। कितना साफ लिखा हुआ है मेरे प्रियो। यहाँ पर हम देखते हैं क्षमा का मतलब लिखा हुआ है प्रकाशित वाक्य उसका पहला अध्याय मैं आपके लिए पढ़ देता हूं। प्रकाशित वाक्य उसका पहला अध्याय और उसका तीन पद। प्रकाशित वाक्य जो कि बाइबल का आखिरी आखिरी किताब है और उसका पहला अध्याय तीन पद। यहां लिखा हुआ इस प्रकार से, धन्य है वे जो इस भविष्यवाणी के वचन को पढ़ता है। ठीक है जी, एक तो पहली बात यह हो गई कि हम वचन को पढ़ते हैं, है ना। अभी मैं आपके सामने क्या कर रहा हूं, वचन को पढ़ रहा हूं।
और वे जो सुनते हैं, अभी मेरी आशा है कि आप इस वचन को सुन रहे हैं। मैं भी वचन को सुनता हूँ संडे को या प्रेयर मीटिंग में या वैसे भी एम पी थ्री फॉर्मेट में मैं वचन को सुनता हूँ। सो धन्य है जो इस भविष्यवाणी के वचन को पढ़ता है, वे जो सुनते हैं और इसमें लिखी हुई बातों को मानते हैं, क्योंकि समय निकट है। क्या लिखा हुआ? इसमें लिखी हुई बातों को मानते हैं, मानना ये बहुत जरूरी है। तभी जो श्मा, जो इब्रानी भाषा का शब्द है सुनना, उसका जो डबल मीनिंग है, न सिर्फ कान से सुनना लेकिन अपने जीवन में उसको ढालना प्रैक्टिकल रूप से, तब श्मा की बात यहाँ पर आ जाती है। पूर्ण रीति से वो बात हमारे जीवन में हो जाती है, है ना। तो हम वचन को पढ़ते हैं, बहुत अच्छी बात है, पढ़ना तो जरूरी है, आ, लेकिन तब तभी तो जब हम उसके वचन को जानेंगे, फिर उसके वचन को सुनेंगे, और सुनने के बाद भूलना नहीं है, उस वचन पर चलना भी है, तभी हम धन्य कहलाएँगे, इस वचन को मानना। अब मैं आपसे अगर प्रश्न पूछूं, आप कितने मैसेज को याद किए जो पिछले साल, पिछले महीने लोगों से आपने सुना? क्या उसमें से एक प्रतिशत, दस प्रतिशत, पचास प्रतिशत उस वचन को हम मान रहे हैं या सिर्फ सुन रहे हैं? ना, सुनना काफी नहीं है, इससे परमेश्वर प्रसन्न नहीं होता। इसीलिए उसने इब्रानी शब्द का इस्तेमाल किया श्मा, मतलब कि भाई आप इस वचन को सुनना है और उसके अनुसार चलना भी है। चलिए हम वापस जाते हैं वो श्मा जहां से शब्द आया, और कई बार यहाँ पूरे बाइबल में श्मा शब्द आया है। सुन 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 सुन, मतलब सुनो और करो, सुनो और करो, सुनो और आज्ञा मानो। और वही बात हम देखते हैं ड्यूट्रानमी में, व्यवस्था विवरण में वही बात देखते हैं। चलो वापस जाते हैं, व्यवस्था विवरण उसका छह अध्याय और एक पहले पद से जो मैंने आपके लिए अभी पढ़ा था कि वहां पर वचन को सुनाना और फिर प्रभु कहते हैं कि उसके अनुसार चलना, ऐसा करो तभी तुम आशीष पाओगे, है ना। तो चलिए मैं आपके लिए फिर से वो भाग पढ़ देता हूं जो मैंने आरंभ में आपके लिए पढ़ा था। यह वह आज्ञा और वे विधियां और नियम हैं जो तुम्हें सिखाने की तुम्हारे परमेश्वर यहोवा ने आज्ञा दी है कि तुम उन्हें उस देश में मानो जिसके अधिकारी होने को पार जाने पर हो। और तू और तेरा बेटा और तेरा पोता यहोवा का भय मानते हुए उसकी उन सब विधियों और आज्ञाओं पर जो मैं तुझे सुनाता हूं, श्मा, अपने जीवन भर चलते रहो। देखिए, सिर्फ सुनाना नहीं, सुनना नहीं है काफी, जीवन भर चलते रहना है, आज्ञा मानते रहना है, वचन के अनुसार चलना है, तभी क्षमा जो शब्द है उसका मतलब आएगा। सो अपने जीवन भर चलते रहें, जिससे तू बहुत दिन तक बना रहे। हे इज़राइल सुन, वही शब्द आया, और ऐसा कर ही करने की चौकसी कर, इसलिए कि तेरा भला हो और तेरे पितरों के परमेश्वर यहोवा के वचन के अनुसार उस देश में जहां दूध और मधु की धाराएं बहती है, तुम बहुत हो जाओ। हे इज़राइल सुन, यहोवा हमारा परमेश्वर है, यहोवा एक ही है। तू अपने परमेश्वर यहोवा से अपने सारे मन और सारे जीव और सारे शक्ति के साथ प्रेम रखना, और ये आज्ञाएं जो आज मैं तुझको सुनाता हूं वे तेरे मन में बनी रहे, और तू इन्हें अपने बाल बच्चों को समझाकर सिखाया करना, और घर में बैठे मार्ग पर चलते लेटते उठते इनकी चर्चा किया करना। हाँ, न सिर्फ हम अपने आप तक इन बातों को रखें, लेकिन इनको हम अपने बच्चों तक, अपने भाइयों तक, अपने आ, जो परिवार के लोग हैं उनको भी ये वचन सुनाएं। सो प्रियो, आज हमने देखा क्षमा। क्षमा का मतलब है सिर्फ वचन को सुनना ही काफी नहीं है, उस पर चलना है। और इसीलिए जो आप देख रहे हैं हमारा आज का जो शीर्षक है क्या है, सुनना काफी नहीं है। सुनना काफी नहीं है, सुन करके, वचन को सुन करके उस पर चलना, आज्ञा मानना, ये परमेश्वर को भाता है।